नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। हम लोग अक्सर बात करते हैं गंगा जमुनी तहजीब, मिली जुली संस्कृति, कॉम्पोजिट कल्चर। दूसरे तरफ से बात होती है कि हम लोग एक हैं, हम लोगों की एक संस्कृति, एक पीपल और सब कुछ यूनिटरिस्ट अप्रोच होता है। उसी के जवाब में कॉम्पोजिट कल्चर को बोला जाता है unity in diversity, दूसरे तरफ से बोला जाता है diversity इन यूनिटी। दो अलग-अलग बहुत ही नुआंस्ड फर्क है, लेकिन एसेंशियली हम लोग जिस स्ट्रैंड से आए हैं कि किस तरह से मिले हुए हैं उसको समझना बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम लोग इन सब चीज़ों के बारे में बात करते रहते हैं विदाउट रियली अंडरस्टैंडिंग कि इसका सही मतलब क्या है। तो आज हम बात करेंगे इन सब चीज़ों के सोहेल हाशमी से, जो मेरे बहुत, अ, करीब चार दशक से ज़्यादा <laughs> मतलब सीनियर रहे हैं और, अ, एक तरह से इनका, अ, फॉर्मल स्ट्रीम तो ज्योग्राफी था, लेकिन भूगोल की बात तो करें ही, लेकिन उसके अलावा तमाम और चीज़ों की भी बात करेंगे।
जी।
तो आज हम उन तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे।
जी जी।
सबसे पहले कॉम्पोजिट कल्चर, गंगा जमुनी तहजीब, कहीं किसी भी तरह से कहा जाता है। बेसिकली बोला जाता है कि हम लोग अनेक हैं लेकिन फिर भी एक हैं। जरा हम डिफाइन करने की कोशिश करें, आपसे समझें कि हम जो कॉम्पोजिट कल्चर की बात करते हैं ये क्या है।
देखिए, मेरा मानना यह है कि जिसको हम कल्चर कहते हैं वो अलग-अलग धाराओं के मिलने से ही कल्चर बनता है।
जी।
अगर आप इमेजिन करें आज की दिल्ली और इसमें से उन सब लोगों को निकाल दिया जाए जो दिल्ली वाले नहीं हैं,
जी। तो, तो मैं भी चला जाऊंगा।
मैं भी चला जाऊंगा। दिल्ली में जो बचेंगे वो कुछ गांव बचेंगे स्कैटर्ड, कुछ गांव जाटों के होंगे, कुछ गुजरों के होंगे, कुछ सैनियों के, कुछ ब्राह्मणों के, और कोई शहर नहीं होगा।
जी।
और ये गांव ऐसे होंगे जो सैकड़ों साल से वैसे ही थे।
जी।
जब बाहर से कोई आता है
हम्म।
तो वो अपने साथ कुछ लेके आता है।
कुछ लाता है,
वो नए औजार लेके आएगा, शायद एक बेहतर तरीके का हल लेके आएगा, शायद बुनाई के लिए कुछ नया लेके आएगा, नए मसाले लेके आएगा, नए कपड़े लेके आएगा, और वो सब हाँ, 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 भाषा कुछ नया लेके आएगा, और वो यहाँ की जो चीज़ें हैं उनसे मिलेगा और उससे मिल के कुछ नया निकलेगा।
कुछ खान-पान की सामग्री, कुछ फल, फूल, ये सब लेके आएंगे। भाषा।
तो <clears throat> मेरा ये मानना है कि संस्कृति, अगर वो ज़िंदा संस्कृति है तो वो कॉस्मोपॉलिटन ही होती है। उसमें हमेशा अलग अलग धाराएँ मिल के कुछ नया बनाती हैं। और ऐसा नहीं है कि इस मामले में हम यूनिक हैं, कि हिंदुस्तान यूनिक है। दुनिया भर की सभ्यताएँ ऐसे ही बनी हैं। और उसी कॉन्टेक्स्ट में हमको, जिसको हम गंगा जमनी तहजीब कहते हैं, उसको हमको देखना चाहिए कि ये भी किसी स्तर के ऊपर जो ब्रह्मपुत्र और तीस्ता के किनारे जो हो रहा था, जो कावेरी, पेरियार और गोदावरी और पंजाब की नदियों के साथ हो रहा था, ऐसा ही यहाँ भी हो रहा था।
जी। हम्म। जी।
दूर दूर से लोग आके बसे और ये बसना जब से शुरू हुआ था, जब से लोगों ने आज से दस हज़ार साल पहले जानवरों के पीछे घूमना बंद करके खेती शुरू की थी।
जी।
और तब से आज तक लगातार लोग पानी के पास बसते रहे हैं और वहीं पर एक आबादी के साथ दूसरी आबादी आके बसती रही और उससे ये मिक्सिंग हुई। तो हम अगर देखें पूरे हिंदुस्तान में, हम एक देश है जहाँ पे बहुमत आबादी, अस्सी फीसदी के करीब आबादी, वो मूर्ति पूजक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मूर्ति बनाने की कला
हम्म।
हमारे पास बाहर से आई।
हम्म।
ये गंधार, जो गंधार कला कहलाती है, गंधारा आर्ट जो है, उसके काल में कनिष्क के समय और उससे थोड़े पहले या थोड़े बाद पहली बार फ्री स्टैंडिंग स्टैचू हिंदुस्तान में आया।
हम्म।
तो मूर्ति पूजकों का एक देश जिनके पास मूर्तियाँ बाहर से आई।
जिसको आज हिंदू बोला जाता है।
जी जी जी।
लेकिन थोड़ा क्वालिफाई करूँ, ये जो अस्सी फ़ीसदी है उनमें एक बहुत बड़ा तबका जिनको हम लोग आदिवासी या फिर ट्राइबल बोलते हैं वो भी हैं, और वो वास्तव में इसी डेफिनेशन में हिंदू नहीं कहा जा सकते क्योंकि वो मूर्ति पूजक नहीं है, नहीं करते।
तो जी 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 कि वो मूर्ति पूजा नहीं करते, वो मूर्ति पूजा नहीं करते। लेकिन सॉरी आपने सही कहा, लेकिन जो हमारे यहाँ डोमिनेंट डिस्कोर्स है वो
बिल्कुल, और आजकल तो ज़माना ही डोमिनेंट डिस्कोर्स का है।
तो उत्तर भारत में हम लोग, अगर हम उत्तर भारत में वो जो थोड़ा पूरब का इलाका है उसको अगर उसमें शामिल ना करें तो ये रोटी खाने वालों का इलाका है
जी। हम्म।
और गेहूं की रोटी मुख्य रूप से खाने वालों का इलाका है।
जी।
चक्की बाहर से आई
चक्की बाहर से आई।
जी, तो चक्की मेरा ख्याल है
तो जब चक्की नहीं आई थी, अगर यहाँ गेहूँ उगता था तो कैसे?
ओखली जैसी, ओखली जैसी चीज़ थी जिसमें हम कूट के कुछ बना लिया करते थे, कुछ तरह का रफ ग्रूएल कुछ इस तरह किस्म का होता था।
जी।
तो हिंदुस्तान उन सभ्यताओं में से है जिन्होंने सबसे पहले कॉटन की खेती शुरू की थी। मोहनजोदाड़ो के समय से हमारे यहाँ कॉटन की खेती हो रही है। लेकिन जब तक ग्रीक लोग कैंची लेके नहीं आए, हमारे यहाँ कपड़ा कटता नहीं था, बिना सिला हुआ कपड़ा पहना जाता था।
जी।
कपड़े की कटाई कैंची से पहले नहीं हो सकती और कैंची हिंदुस्तानी नहीं है।
जी।
तो मैं ये बहुत रफ, बहुत कॉमन सी एग्जांपल उदाहरण दे रहा हूँ कि
नहीं नहीं, उदाहरण देने बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि जो आजकल का जो मुख्य डिस्कोर्स है कि बाहर वालों को रिजेक्ट करो, उनके लाए हुए चीज़ों को रिजेक्ट करो।
जी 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 जी।
बात शुरू होती है मस्जिद से और वहीं पे फुल स्टॉप लग जाता है और किसी चीज़ को रिजेक्ट नहीं की जाती है।
जी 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 जी
अगर रिजेक्ट करना है तो कैंची भी रिजेक्ट करें, आप चक्की भी रिजेक्ट करें।
जी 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 जी
तो इन चीज़ों को कहना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए हम आपसे बात कर रहे हैं।
जी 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 जी। तो एक एक तो ये लेवल है जिसको समझने की ज़रूरत है। दूसरा, ये जो बात हमलावरों की की जाती है, तो उसमें हम ये देखते हैं कि हमने एक लाइन खींच दी है कि इस तारीख से पहले आने वाले हमलावर नहीं थे, उस तारीख के बा, बाद में आने वाले हमलावर हैं।
जी। जी।
अब ये तमाम चीज़ें अगर आपकी वास्तव में वैज्ञानिक दृष्टिकोण है तो आप इसे टेस्ट करवा लेंगे।
जी।
और यह बहुत आसान है कि उत्तर भारत के रहने वालों का या पूरे भारत के रहने वाले लोगों का आप point zero zero one percent representative sample ले लें और उनके डीएनए टेस्ट करवा लें
जी।
और आपको पता चल जाएगा कि किस किस का कहाँ कहाँ का डीएनए और तो ये कहाँ कहाँ से लोग आए हैं, कैसे बसे हैं।
कैसे मिक्स्ड अप मिक्स्ड है?
तो कुषाण थे, हून थे, तातार थे, आर्य थे, और सबसे पहले तो वो थे जो आज हिंदुस्तान के आदिवासी हैं, जो आज से लगभग साठ हज़ार साल पहले यहाँ आके बस गए थे। अभी हाल ही में जहाँ हम बैठे हैं, यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ये मांगरबनी का जो इलाका है, यहाँ कुछ तीन चार महीने पहले रॉक पेंटिंग्स मिली हैं जिनको टेंटेटिवली लगभग तीस हज़ार साल पहले की डेट दी गई है। उससे पहले जो ओल्डेस्ट रॉक पेंटिंग हिंदुस्तान में थी वो भीमबेटका की थी, ये उससे भी दस हज़ार साल पहले की है।
जी।
तो तीस हज़ार साल पहले यहाँ लोग थे और वो रॉक पेंटिंग्स कर रहे थे।
आर्यों का आगमन हिंदुस्तान में डेटेड, अर्लीस्ट डेटेड लगभग पाँच हज़ार साल पहले, यस्टरडे। उससे पच्चीस हज़ार साल पहले से, कम से कम पच्चीस हज़ार साल पहले से लोग यहाँ रह रहे थे।
साल पहले की बात है कम से कम। तो मूल रहने वाले तो वो लोग हैं।
इसीलिए उनको आदिवासी कहा जाता है और इसीलिए कुछ लोग उनको आदिवासी कहने को तैयार नहीं हैं, उन्हें वनवासी कहते हैं।
जी। तो वनवासी तो कहना एक तरह से डेरोगेटरी इस्तेमाल, वन मतलब जंगल में रहने वाले जंगली, सिविलाइजेशन अनसिविलाइज्ड।
बिल्कुल बिल्कुल, जंगल में रहने वाले, जंगली वगैरह वगैरह। जी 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 जी। क्योंकि क्योंकि उनको आप ये ओहदा देने को तैयार ही नहीं है कि वो आपसे पहले आए थे।
जी।
और आपका थीसिस तो ये है कि सबसे पहले आप थे, उस आप आपसे पहले कुछ नहीं था।
एक सवाल जो उठता है, हम बात करते हैं जब भी ये कॉम्पोजिट कल्चर को नकारा जाता है, ये राजनीतिक लेवल पे हम लोग इसको प्लूरलिस्टिक बोलते हैं और एक यूनिटरिस्ट मेथड, मोटे तौर पे संघ परिवार की जो राष्ट्र और राष्ट्रीयता की जो अवधारणा है उसके विपरीत एक प्लूरलिस्टिक धारणा है जो करीब सौ साल से भी ज़्यादा समय से चला आ रहा है। 1925 को डेट दिया जाता है क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन उस साल हुआ था, लेकिन उसके पहले भी हिंदू राष्ट्रवाद की एक प्री history का पीरियड है।
जी।
तो ये सौ साल से पहले ये दो धाराएँ रही हैं राष्ट्रवाद को समझ समझने के लिए। तो जब भी ये कॉम्पोजिटनेस को नकारते हैं तो ये बात, इनका जो भारत है ये मोटे तौर पे मुझे लगता है कि उत्तर भारत तक समे, समेटा हुआ है। उदाहरण के तौर पे थोड़ा और समझाने के लिए कि अभी हाल में मोहन भागवत ने बहुत ही ड्रामेटिकली कहा, हर जगह शिवलिंग ढूँढने की क्या ज़रूरत है। तो उसी में उन्होंने ये भी कहा कि जब से जो इन्वेडर्स और कॉन्करर्स थे उनके चलते इस्लाम यहाँ आया, तो एक तरह से उसके चार पाँच सौ साल पहले का जो इतिहास है, क्योंकि सबसे पहले इस्लाम अगर हिंदुस्तान में आया वो केरल के, आज के मॉडर्न केरल के कोस्ट लाइन के इलाकों में आया, जो मलाबार का जो इलाका है वहाँ आया, वो भी ट्रेड रूट के चलते। तो जहाँ जहाँ पे इस्लाम गया वहाँ पे सब जगह अलग अलग आपको कॉम्पोजिटनेस के एविडेंसेस दिख, दिखने को मिलते होंगे। उसके बारे में ज़रा बात करिए। जैसे आपने कहा कि ब्रह्मपुत्र और तीस्ता के किनारे या फिर केरल में, तो हम तो हिंदुस्तान में जहाँ पे भी जाते हैं वहाँ पे जो आजकल का मेन जो यूनिटरिस्टों का जो यूनिट्स हैं हिंदू और मुसलमान, इसके आगे दिमाग चलना कम हो जाता है, तो वहाँ पे ज़रा हम बात करें उनकी।
जी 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 जी। देखिए, एक बहुत इंटरेस्टिंग वो है सिलसिला मैं पढ़ रहा था, ये काली मिर्च।
जी।
तो काली मिर्च की ट्रेड के बारे में मैं पढ़ रहा था। तो इससे पहले कि काली मिर्च की ट्रेड होती, उससे पहले एक और मसाला था जिसे हम पीपली कहते हैं। उसका पीपल से कोई ताल्लुक नहीं है, एक बेल है क्रीपर, उसका वो फल है, लंबा सा होता है।
थोड़ा लंबे लंबे पतले के पतला, हाँ इतना कर, जी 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 जी।
आप समझिए कि ये एक शहतूत, डिहाइड्रेटेड शहतूत समझ लीजिए, वो काला होता है, काफ़ी हार्ड होता है।
उसके बारे में हिपोक्रेटिस ने लिखा है। वो हिंदुस्तान से जाता था, अरब ट्रेडर्स उसको लेके जा रहे थे हिपोक्रेटिस के समय। इस्लाम अभी कई सौ साल इन द फ्यूचर है। अरब जब से ट्रेड कर रहे हैं, पीपली को यहाँ से लेके जाते थे। उसके बारे में हिपोक्रेटिस ने लिखा, वो पीपली को अपनी दवाइयों में खुशबू के लिए इस्तेमाल किया करता था और उसने उसको पेपरिका कहा।
इस्तेमाल करते थे।
पीपली का पेपरिका बना और उसके बाद जब काली मिर्च वहाँ पहुँची तो उसका नाम पेपर पड़ गया।
पेपर बड़ा।
तो पेपरिका लॉन्गम उसका साइंटिफिक नेम है पीपली का, और उससे फिर पेपर बना और काली मिर्च।
हम्म।
इसको अरब्स यहाँ से लेके गए और उनके ज़रिए ये यूरोप में इंट्रोड्यूस हुई। और वो <clears throat> किसी को बताते नहीं थे कि कहाँ से लाए, और हिंदुस्तान आने तक का रास्ता जो था वो उन्होंने छुपा के रखा हुआ था। इसीलिए हिंदुस्तान को ढूँढने के लिए कोलंबस निकला
हम्म।
और वास्को डिगामा निकला और वो हिंदुस्तान पहुंच गए and we were colonised
hmm.
Black pepper और ग्रीन कार्डमम के लिए। ये हमारी दो, और इनकी जो ट्रेड है ये सैकड़ों साल से ज़्यादा पुरानी है, हज़ारों साल से ज़्यादा पुरानी। एक और मैंने रेफरेंस पढ़ा कि and you must have heard, Damascus steel, दमिश्क का स्टील,
हम्म।
वो दुनिया का फाइनेस्ट स्टील समझा जाता था।
जी।
और किंग आर्थर के कोर्ट में जितने भी नाइट्स थे उनके पास डेमस्कस स्टील की सोर्ड्स हुआ करती थी, पर डेमस्कस स्टील हिंदुस्तान में बनता था।
अच्छा।
यहाँ से वो एक्सपोर्ट होता था और फिर यहाँ जहाँ प्लिनी दी एल्डर और प्लिनी दी यंगर रहते थे ग्रीक्स, वहाँ पर it was converted into swords.
जी।
पर स्टील यहाँ से जाता था साउथ इंडिया से, somewhere near the border of Tamil Nadu and Kerala. उसने he has mentioned the name of that village.
okay.
ये ट्रेड हो रही थी जब से, और उसके सैकड़ों साल के बाद अरब में इस्लाम आया,
तो तो अलग अलग हाँ।
इस्लाम आया और उस वक्त तक ये हो चुका था कि कुछ मान लीजिए दो भाई हैं, एक भाई अरब में रहता है कहीं और एक केरल के कोस्ट पे, वो वहाँ से यहाँ तक का रास्ता कई महीनों में समुंदर के साथ साथ अपनी बादबान वाली नाव में किया करते थे।
जी। हम्म।
और वो एक या और यहाँ this is where my geography comes in, hugging the coast there is a ocean current.
hmm. Okay.
वो साल में छः महीने एक डायरेक्शन में बहती है, अरब से होके काठियावाड़ के कोस्ट से होके वेस्ट कोस्ट से होके वहाँ तक जाती है जहाँ कन्याकुमारी है, then it swings north and goes all the way to Assam to to हाँ हाँ and six months later it reverses its.
और कन्याकुमारी या okay. अच्छा, पूरा पूरा हिंदुस्तान का okay. तो जैसे जैसे करंट में गए गए तो अपना चीज़ें लेते गए और यहाँ का लेके गए।
तो वो उसमें आते थे, फिर फिर और फिर चार छः महीने वेट किया, when the current reverses they will go back. इसी रास्ते से माना जाता है कि सेंट थॉमस हिंदुस्तान आए थे और उनसे पहले ज्यूज़ यहाँ आए थे और वो भी वहीं जाके बसे थे मुजरिस में।
जी। जी। हम्म।
पहले ज्यूज़ यहाँ,
और इन सब के ट्रेसेस अभी हिंदुस्तान के अलग अलग जगह मिलते हैं।
हाँ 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 रोमन कॉइन्स यहाँ मिलते हैं और यहाँ के कॉइन्स और स्टैम्प्स मोहनजोदाड़ो के और ये सब के सब वहाँ मिलते हैं।
जी।
ये ट्रेड चल रही है। इसी ट्रेड के जर के दौरान ही किसी वक्त इस्लाम आता है और वो एक भाई जो वहाँ से मुसलमान होके आता है वो आके अपने भाई को बताता है जो यहाँ रहता है और वो भी मुसलमान हो जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
And he is already living there, उसने यहाँ शादी कर ली है, उसकी बीवियाँ भी मुसलमान हो जाती हैं और इस तरह इस्लाम पहुँचता है केरला में। और हिंदुस्तान की सबसे पहली मस्जिद केरला में है और वो उस वक्त बनी थी when the Prophet was still alive.
जी। जी।
तो चेरामन मॉस्क है, हाँ चेरामन मॉस्क नहीं नहीं चौदह सौ साल पहले तो चेरामन मॉस्क है, सेवन्थ सेंचुरी में बनी है वो।
2000 साल पहले का। अच्छा।
तो इसका जिक्र हम नहीं करते हैं क्योंकि हमारी जो पूरी भारत की जो कल्पना है वो उत्तर भारत की कल्पना है।
हम्म। जी।
पूरे हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, कहाँ से क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, कैसे मिक्स हो रही हैं, ग्रीक्स हैं और इजिप्शियंस हैं और फार ईस्ट के लोग हैं, वो सब मिक्स हो रहे हैं।
जी। लेकिन एक सवाल उठता है कि उत्तर भारत में भी हमको उतनी आइडिया नहीं है क्या है। मान लीजिए मैं पूछता हूँ, हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग किस भाषा में बात कर रहे हैं, ये किसकी भाषा है?
जी।
हमने अंग्रेजी इस्तेमाल किया, थोड़े बहुत मतलब स्मैटरिंग ऑफ इंग्लिश मैंने भी इस्तेमाल किया, आपने भी किया, लेकिन जो हमारा जो 90% के करीब जो हम लोगों का जो इंटरेक्शन हो रहा है किस भाषा में हो रहा है?
जी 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 हिंदुस्तानी।
हिंदुस्तानी।
जी।
हिंदुस्तानी क्या है? किसी कोई प्रिस्टाइन प्योर है या एक कॉम्पोजिट लैंग्वेज है?
देखिए मैं जी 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 जी
हिंदुस्तानी के बारे में हमको रेफरेंसेस राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भी मिलते हैं। अभी हाल में हिंदी के ऊपर फिर से कंट्रोवर्सी पैदा हुई जब अमित शाह जी ने कुछ कहा और नरेंद्र मोदी ने कुछ कहा, तो उसको लेके जो गैर हिंदी भाषी स्टेट्स हैं वहाँ के लोगों ने विरोध किया।
हम्म।
तो ये तो बहुत पहले से चला रहा है। उस समय फिर मैंने देखा दोबारा जाके कि राष्ट्रीय आंदोलन के समय गांधी जी ने हिंदुस्तानी को एम्फेसाइज किया था, क्योंकि हिंदुस्तानी अगेन एक मिली-जुली भाषा थी।
जी जी जी।
तो लोगों के आने जाने से किस तरह से भाषाओं में इंटरमिंगलिंग हुई, इसके बारे में ज़रा बताएँ।
देखिए, अब अमित शाह जी का नाम ले लीजिए, शाह फारसी का लफ्ज़ है।
जी।
<laughs> तो अब मतलब बाकी तो छोड़िए ना, शाह फारसी में बादशाह को कहते हैं।
आपने शायद राष्ट्रीय विरोधी तो नहीं कोई बात की?
नहीं, अब वो तो अब उनका नाम है, पर उनके नाम का मतलब यही है। तो अगर हम हिंदुस्तानी की बात करें तो उसमें जो मैंने पहला लफ्ज़ इस्तेमाल किया अगर, वो फारसी का लफ्ज़ है।
जी। जी।
अंग्रेज़ी में एक लफ्ज़ है कमांडर,
हम्म।
वो फारसी का लफ्ज़ है। हम ये कहते हैं ना उसने कमान उठा ली, जिसने कमान उठा ली वो कमानदार होता था, जिससे कमांडर बना है।
जी। थोड़ा एंग्लिसाइज एक्सेंट डाल दिया बस।
हाँ हाँ। और चार पॉय, चारपाई, सिपॉय, सिपाही,
सिपाही,
बंदोबस्त, बंगला में चौकीदार,
चौकीदार, चौकीदार पॉलिटिकली बहुत लोडेड वर्ड है इस देश में।
चपड़ासी, कमाल का शब्द है।
हम्म, चपरासी के बारे में बताएँ।
फारसी में चप को कहते हैं, चप कहते हैं उल्टे हाथ को, और रास कहते हैं सीधे हाथ को।
हम्म, ओके।
तो साहब के इधर उधर घूमने वाले जो लोग थे वो कहलाते थे हम साहब की चपरास में हैं।
बाएं और दाएं आसपास हैं।
हाँ, तो मैं इनके आसपास रहता हूँ, जो भी इनको साहब को चाहिए वो मैं करता हूँ उनके लिए। तो कलम उठा दो, वो जूते पहना दो, ये सब कुछ करने का जो काम था वो उनकी, वो लोग जो उनकी चपरास में रहते थे, उससे चपरासी बन गया।
जी।
तराजू, तीर, संदूक, बंदूक, ये कित, कितने तो, शब्द हैं रोज़ की हमारी कन्वर्सेशन में, जो जिनका जो फारसी के हैं, जो टर्किश के हैं, जो पोर्चुगीज़ के हैं, इन हमारी ज़बानों, तमाम ज़बानों से मिल के, और संस्कृत के हैं, भोजपुरी के हैं, अवधी के हैं,
जी।
रोहेलखंडी के हैं, बघेलखंडी के हैं, इन तमाम भाषाओं से मिल के, हरियाणवी के हैं, खड़ी बोली के हैं, इन सबसे मिल के जो भाषा बनी, पंजाबी के हैं, सराइकी के हैं, मुल्तानी के हैं, सिंधी के हैं, इन सबसे मिल के ये भाषा बनी।
मतलब मोटे तौर पे हिंदुस्तान के जो लोग हैं, आवाम जो है, तो हम एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं। हम लोग किसी एक भाषा में नहीं कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन एक कॉम्बिनेशन ऑफ लैंग्वेजेस में हम लोगों का कम्युनिकेशन होता है, जिसमें तमाम शब्द आते हैं अलग अलग उसमें।
नहीं कर ही नहीं सकते। हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म
आगे चलते हैं भाषा से, क्योंकि अगर हम शब्दों को लिस्ट करने लगेंगे तो शायद हम लोग दस एपिसोड करते रहेंगे और फिर भी बड़े मज़ेदार दस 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 साल निकल जाएंगे हम लोग।
हम्म, दस साल दस साल यही करते रहे, यही करते रहेंगे।
एक
हाँ
धर्म को सबसे ज़्यादा डिविसिव मुद्दा बन के उभरा है पिछले करीब साढ़े तीन चार दशकों में हिंदुस्तान में।
जी।
लेकिन मुझे यकीन है कि हिंदुस्तान के जो सारे जो प्रैक्टिसिंग धर्म हैं, इन्होंने एक दूसरे के साथ बहुत इम्बाइब किया होगा। इसके बारे में ज़रा बताएँगे।
देखिए, एक तो मेरा ख्याल है जब से रिलीजन ऑर्गेनाइज रिलीजन की शक्ल में आता है, हाँ, उस वक्त से हमेशा दो तरह के धर्म रहे हैं।
इसको कोडिफाई किया गया। जी।
एक धर्म वो था जो मठाधीश का, मौलवी का धर्म था,
जी।
जिसको स्टेट स्पॉन्सर करती थी, राज्य जिसकी रक्षा करता था वो करता था। और एक धर्म जनसाधारण का होता था, आम जनता का होता था। तो उसको आप इस तरह देख सकते हैं कि जब मुहर्रम का जुलूस निकला करता था, और बहुत सारे इलाकों में अब भी होता है, तो उसमें एक घोड़ा निकलता है।
हम्म। जी।
तो वो बच्चे जो बीमार रहते थे उनको उस घोड़े के नीचे से निकाला जाता था, और जो गर्भवती महिलाएँ होती थीं वो उस घोड़े के नीचे से चल के जाती थीं, वो तमाम धर्मों की।
जी।
और विश्वास यह था कि उस घोड़े के नीचे से निकल के जाएंगी तो बच्चा उनका ठीक पैदा होगा, और बच्चा जो बचपन से बीमार है उस घोड़े के नीचे वो ठीक हो जाएगा।
वो ठीक हो जाएगा।
इसका किसी रिलीजन से कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक सुपरस्टिशन है।
हम्म।
वो सुपरस्टिशन के लेवल के ऊपर लोग इसको प्रैक्टिस करते हैं।
जी।
आप सलीम चिश्ती के मज़ार पर जाइए,
नहीं, वही तो मैं कह रहा हूँ कि उत्तर भारत में मैं बड़ा हुआ हूँ, दरगाहें हैं हर जगह।
हाँ हाँ।
जिस शहर में मैं बड़ा हुआ रुड़की, उसके बगल में कलियर शरीफ है, बहुत बड़ा दरगाह है।
हम्म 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 जी जी
बचपन से मतलब पाँच छः किलोमीटर दूरी पे वहाँ बीता है। तो बचपन से देखें, हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, दरगाह में आके हाथ जोड़ के खड़े हैं क्योंकि उनकी आस्था है वहाँ।
कोई भी हो, हाँ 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 हाँ।
हम भी जाते हैं, एग्नोस्टिक होने के बावजूद जाता हूँ मैं, क्योंकि मुझे जाके वहाँ अच्छा लगता है।
हम्म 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 हम्म
तो ये एक तरह से डोरी आप आप एक लाइन नहीं खींच सकते कि ये सूफिज्म और भक्ति मूवमेंट, मतलब कहना मुश्किल है कि कहाँ सूफी ऑर्डर ख़त्म होता है, कहाँ भक्ति शुरू होती है।
हम्म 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 हम्म।
तो ये एक सही किस्म का कॉम्पोजिट कल्चर है। तो इसमें जो थ्रेट है, जो उस पर जो अटैक है, वो कब से होने लगा और क्यों?
देखिए, ये जो मामला है ये असल में जो शुरू में आपने जिक्र किया था जब लैंग्वेज की हम बात कर रहे थे कि प्योर लैंग्वेज, तो ये प्योरिटी की जो तलाश है ये हमेशा उन तर, उस तरफ से आती है जो इस diversity के ख़िलाफ़ है।
जी। जी। हम्म। जी।
और एक पूरा का पूरा डिस्कोर्स डेवलप किया जाता है जिसमें ये सही है, ये सही धर्म है और ये धर्म गलत है, ये रास्ता इस्लाम का नहीं है, ये सही हिंदू धर्म नहीं है।
हम्म।
ये परिभाषित करने की जो कोशिश है, मेरे हिसाब से इसकी उम्र डेढ़ सौ साल से ज़्यादा पुरानी नहीं है।
जी।
ये उस वक्त ये शुरू हुआ।
तो अठारह जिसको हम लोग एक पॉलिटिकल लैंडमार्क मानते हैं, उसके पहले की ही है आपके हिसाब
मे, मेरा ये मानना है कि ये ब्रिटिश के हिंदुस्तान में आने के बाद ये ये क्योंकि अंग्रेज़ों ने हमारे हमारे साथ क्या किया, और दिस इज़ समथिंग मैं जिसके बारे में काफ़ी मैं बात करता हूँ।
आने के बाद ये डेवलप हुआ है।
हमको इस्लामिक आर्किटेक्चर के बारे में बताया जाता है और हिंदू आर्किटेक्चर के बारे में बताया जाता है।
जी। दो बिल्कुल अलग।
हमने कभी ये सवाल नहीं पूछा कि अगर इस्लामिक आर्किटेक्चर है और हिंदू आर्किटेक्चर है तो क्रिश्चियन आर्किटेक्चर भी होगा। क्रिश्चियन आर्किटेक्चर नहीं है।
वो ब्रिटिश आर्किटेक्चर, इंपीरियल आर्किटेक्चर बोलते हैं या इटालियन आर्किटेक्चर बोलते हैं।
वो ब्रिटिश, वो चार चार छोटे छोटे से, मतलब एक आइलैंड है जिसके चार हिस्से हैं। अगर उस पूरे आइलैंड को लेके आप यूपी में रख दें और अगले दिन ढूँढने जाएँ तो नहीं मिलेगा।
नहीं,
लेकिन वहाँ पर वेल्श आर्किटेक्चर है, स्कॉटिश आर्किटेक्चर है, आयरिश आर्किटेक्चर है और इंग्लिश आर्किटेक्चर है।
क्लियरली सेपरेटली डिफाइंड।
और लेकिन यहाँ कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक सिर्फ हिंदू आर्किटेक्चर है। परिहार आर्किटेक्चर नहीं है, चेला चेरा आर्किटेक्चर नहीं है, चोला आर्किटेक्चर नहीं है, विजयनगर का आर्किटेक्चर नहीं है।
तो ये जो सब जो छोटे, ये जो अलग अलग जो आर्किटेक्चरल जो स्ट्रीम्स हैं, इनको ओवरऑल हिंदू आर्किटेक्चर किया जाता है क्योंकि एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट का हिस्सा है।
जी जी, इसी तरीके से टर्की से लेके और अफगानिस्तान तक इस्लामिक आर्किटेक्चर।
जी। जी। जबकि बिल्कुल अलग है।
और हमको ये बताया जा, जाता है कि डोम इस्लामिक है और मेहराब आर्च इस्लामिक है और मीनारेट इस्लामिक है। अब अगर मीनारेट,
नहीं, मुझे याद है अयोध्या के मामले में बोला जाता कि अगर वो बाबरी मस्जिद मस्जिद थी तो minaret कहाँ है,
जी जी, तो अब दिल्ली में आप देखिए, पहली मस्जिद जिसमें मीनार है वो शाहजहां ने बनाई है। उसके इससे पहले किसी मस्जिद में मीनार है ही नहीं। मीनार मस्जिद के आर्किटेक्चर का हिस्सा नहीं है, डोम भी नहीं है।
हिस्सा नहीं। तो ये सब इंटरमिंगलिंग से आया।
तो ये इस सबको, और ये डोम दुनिया का सबसे बड़ा डोम वेटिकन में है, सेंट पीटर्स बसिलिका, उसे कोई इस्लामिक नहीं कहता। वॉशिंगटन डीसी में एक बहुत बड़ा सफ़ेद डोम है, उसे कोई इस्लामिक नहीं कहता। तो डोम सडनली कब इस्लामिक हो गया? सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया का डोम इस्लामिक है, बाकी सब जगह का सेक्युलर है। ये वहाँ से ये शुरू हुआ, वहाँ से उन्होंने एक हिंदू सिविलाइजेशन और एक इस्लामिक सिविलाइजेशन क्रिएट की।
और उनकी सिविलाइजेशन इंग्लिश थी, ब्रिटिश थी, फ्रेंच थी, पोर्चुगीज थी, और हमने इसको एक्सेप्ट किया।
लेकिन हमारे समाज में भी तो लोकल लोकल फोर्सेस भी तो थी राजनीतिक, जिन्होंने इसका इस्तेमाल किया और अपनी राजनीति को मजबूत किया।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल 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 उसका
हम जो थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि दो धाराएं रही हैं भारतीय राष्ट्रवाद और राष्ट्रीयता के सवाल पर दो अलग-अलग सोच रही हैं पूरे राष्ट्र आंदोलन के समय।
जी।
एक बिल्कुल एक्सक्लूसिविस्ट रहा, दूसरा गांधी जी के नेतृत्व में सब इंक्लूसिव, सबको लेके साथ चलने वाली जो बात, तो उसी के चलते एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट को अब ज़्यादा फाइन फाइन ट्यून करके ज़्यादा और आगे बढ़ाया जा रहा है।
जी जी। जी जी। जी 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 जी। बिल्कुल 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 बिल्कुल। ये पिछले पिछले सौ साल से चल रहा है और अब इसको एक ख़ास शक्ल दी जा रही है।
तो क्या आपको लगता है, आखिर में सवाल ये है कि जो हम एक आइडिया की बात कर रहे हैं कि मिली-जुली संस्कृति, मिली-जुली कल्चर, जिसमें खान-पान भी है, कपड़े भी हैं, तमाम चीज़ें हैं अलग-अलग धारा से, क्या ये अब सबसे एक्यूट थ्रेट फेस कर रहे हैं?
इसको थ्योरेटिकली सबसे बड़ी थ्रेट ये पहली बार दी जा रही है और एक बहुत योजनाबद्ध ढंग से दी जा रही है।
जी, तरीके से।
इसके बारे में बातें होती रही हैं पहले और बीच बीच में ये कि ये विदेशी है, इसे निकालो वगैरह वगैरह।
जी। जी जी जी।
तो लेकिन ये जो थ्रेट है, ये अगर इस कोशिश ये कोशिश कामयाब हो गई तो ये मुल्क ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये मुल्क बना ही है इस प्रोसेस के अंदर। इस प्रोसेस, जैसा मैंने शुरू में कहा, शहर बनते हैं जब अलग अलग तरफ से लोग आके बसते हैं, सभ्यताएं भी ऐसे ही बनती हैं, अलग अलग धाराएं आती हैं, उनके मिलने से सभ्यताएं विकसित होती हैं।
जी।
तो ये प्राचीन सभ्यता जिसका हम जिक्र करते हैं, पाँच हज़ार साल पुरानी सभ्यता, ये बनी बनाई पाँच हज़ार साल पहले नहीं आई थी, ये पाँच हज़ार साल में विकसित हुई और विकास की इस सीमा पर आज पहुंची है।
हम्म। जी।
अगर हम इसमें वो ढूंढना शुरू करेंगे जो हमने सोचा है कि पाँच हज़ार साल पहले था, तो ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा।
जी।
क्योंकि पाँच हज़ार साल पहले की जिस बात का हम कर रहे हैं उसमें तो वर्ण व्यवस्था थी, उसमें तो शूद्र का साया पड़ने के बाद उसे कोड़े पड़ते थे।
बिल्कुल
तो आप फिर पिक पिक और चूज, पिक एंड चूज नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते। हो यही रहा है कि पिक एंड चूज़ हो रहा है, लेकिन हम ये उम्मीद करते हैं कि जैसे आपने थोड़ी देर पहले कहा कि हमेशा एक स्टेट की तरफ से, सरकार की तरफ से, जो जो राजा होते थे उनकी तरफ से एक धर्म, एक ज़िंदगी का सोच, एक वे ऑफ लाइफ को फोर्स किया जाता था और दूसरी जनता मानती थी खुद ब खुद।
हाँ हाँ हाँ।
तो हम ये बस उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में जनता फिर से अपने जिस तरह से पहले असर्ट करते थे दोबारा से असर्ट करने लगे और फिर उसी मिली-जुली संस्कृति, मिली-जुले साथ रहने के प्रोसेस को दोबारा से उतने ही राइटली रिवाइव करें जैसे कि पहले होता था।
जी।
तो हमारे इस कार्यक्रम में सोहेल भाई आने का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you very much. Thank you very much.